हाय एवरीवन, स्वागत है आपका OM SHIV COACHING में। तो आज हम संधारित्र में आगे की श्रृंखला की बात करेंगे। आज हम आपको सिखाने वाले हैं कि यदि संधारित्र को आपस में कॉम्बिनेशन किया जाए, जिसमें कई तरीके हैं, जैसे आप जानते होंगे श्रेणी क्रम, जिसको आप सीरीज कॉम्बिनेशन कहते हैं, और एक होता है समांतर क्रम, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो आज हम देखेंगे कि क्या बातें इसमें होती हैं। वैसे आपने क्लास टेंथ में जैसे कि आपने पढ़ा होगा प्रतिरोध का संयोजन, बिल्कुल उसी तरीके से संधारित्रों का भी संयोजन होता है दो प्रकार से, एक होता है श्रेणी और एक होता है समांतर। अगर हम बात करें सबसे पहले श्रेणी संयोजन की, तो पहले तो मैं इसके रूल बता देता हूँ जो आपको ध्यान रखने हैं। वास्तव में इसका निगमन आपके सिलेबस में है या नहीं, या आएगा या नहीं, ये तो जरूरी नहीं है, लेकिन इसका जो फैक्ट है वो जब आप न्यूमेरिकल बनाएंगे वहाँ बहुत काम में आने वाला है। तो श्रेणी संयोजन का सिंपल मतलब देखिएगा, जैसे मेरे पास संधारित्र को पहले ये समझिए, संधारित्र को हम डिनोट कैसे करते हैं। तो जैसे आप बैटरी को कुछ इस तरीके से बनाते हैं कि एक प्लेट उसका बड़ा रहता है, एक प्लेट छोटा रहता है, एक पर प्लस रहता है, एक पर माइनस रहता है। ऐसे ही, ऐसे ही आप जो है संधारित्र को जो बनाने का तरीका होता है, ये दो प्लेट मैंने बता रखा है। यहाँ हमने, अ, तीन संधारित्र लिए हैं और तीनों को देखना किस प्रकार से जोड़ा है। मैं इसको, अ, ईजिली तरीका बता रहा हूँ, देखिएगा। मुझे बताना, यहाँ से अगर मैं चार्ज भेजता हूँ, इसको मैंने, अ, बैटरी से जोड़ दिया है, एक प्लेट पर प्लस रहता है, एक प्लेट पर माइनस रहता है। मैंने आपको संधारित्र का जो सिद्धांत है वो बता रखा है। मुझे बताना, जब इसको पॉजिटिव देंगे तो ये, ये पॉजिटिव होगा, तो ये अपने से जो, अ, ऐसा कह सकते हैं कि तो, और ये, ये नेगेटिव प्लेट है, ये इस तरीके से। तो कुल मिलाकर ये हमने इस तरीके से इसको कॉम्बिनेशन किया है। और आप जानते हैं प्लस माइनस की तरफ रहता है, माइनस प्लस की तरफ रहेगा रिपल्सन के कारण। सभी की धारिताएं अलग-अलग हैं। एक की धारिता हमने मान ली सी वन, एक की धारिता मान ली सी टू, एक की धारिता मान ली सी थ्री। मुझे बताइएगा, जब हमें आसानी समझिए कि कैसे हम पहचानेंगे कि सीरीज कॉम्बिनेशन है। मुझे बताना, जब मुझे ए से बी जाना है तो क्या मेरे पास कोई अन्य रास्ता है इस रास्ते के अलावा, ये जो रास्ता दिख रहा है? तो मैं कहूँगा कोई अन्य रास्ता नहीं है। इसका मतलब कोई अन्य विकल्प नहीं है मेरे पास। या मैं ऐसा कह सकता हूँ, यहाँ से अगर ए से मैं किसी को भेजता हूँ तो बी तक वो तभी पहुँच पाएगा जब वो तीनों संधारित्र से होकर जाएगा, तभी ये परिपथ पूरा होगा। इसका मतलब ये है श्रेणी क्रम पहचानने का तरीका, कि यदि मैं इसमें एक आवेश का प्रवाह करता हूँ तो ए से बी तक जाने के लिए उसे तीनों संधारित्रों से होकर जाना पड़ेगा। या ऐसा समझिए, इसका जो निगेटिव प्लेट है वो पॉजिटिव से अटैच रहेगा, जो निगेटिव प्लेट है वो प्लस से रहेगा। इसका मतलब तुरंत समझ जाएगा वो श्रेणी क्रम संयोजन है। दूसरा तरीका पहचानने का क्या है, हम जब भी न्यूमेरिकल बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, जब इसको बैटरी से जोड़ेंगे तो यहाँ से हम एक चार्ज लेंगे क्यू, और इस चार्ज क्यू को इस पूरे परिपथ में घुमाएंगे। अब देखना, जब ये चार्ज क्यू इस तरीके से यहाँ से पॉजिटिव आएगा इस पर, इस प्लेट के, यानी ये क्यू आएगा, फिर आगे वही क्यू इस वाले पर जाएगा और वही क्यू इस वाले पर जाएगा, तो ये आपका परिपथ कंप्लीट हो जाएगा। इसका मतलब ये क्यू we one वाले विभव वाले पर भी जाएगा, we to वाले पे भी जाएगा, we three वाले पे भी जाएगा। इसका मतलब तीनों में ही आवेश जो है क्यू ही जाने वाला है। इसका मतलब सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट पहला, यदि संधारित्र, प्रत्येक संधारित्र पर आपका आवेश समान है, इसका मतलब समझ जाइएगा वो सीरीज कॉम्बिनेशन है। फिर हमने इसको कन्वर्ट किया इस तरीके से, आपको हमने बताया Q बराबर C इंटू we होता है, तो पहले का संधारित्र सी वन है, विभव we one है तो सी वन we one, दूसरे का सी टू we to, तीसरे का सी थ्री we three, और तीनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ये ध्यान रखिएगा, अभी न्यूमेरिकल जब आपको एन सी ई आर टी के हम करवाएंगे तो वहाँ ये इंपॉर्टेंट ये रहेगा। तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान रखिएगा, आवेश सब पर यदि समान होगा तो इसका मतलब वो सीरीज कॉम्बिनेशन है, श्रेणी संयोजन है। दूसरा, आप देख पा रहे होंगे सब पर जो विभव है वो अलग अलग है, क्योंकि सबका टर्मिनल अलग अलग है। आप कहते हैं ना विभवांतर, तो यदि टर्मिनल अलग अलग होंगे, सिरे अलग अलग होंगे, तो निश्चित रूप से विभव या विभवांतर अलग अलग होगा। तो ए बी के सिरों पर जो कुल विभवांतर होता है, यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है इसका मैं मतलब बताता हूँ आपको। इनका कहना ये है कि ए बी के सिरों पर कुल विभवांतर संधारित्रों की धारिताओं के व्युत्क्रम के अनुपात में विभाजित होता है। ये थोड़ा सा मैंने कठिन वर्ड इसलिए लिखा है ताकि आप न्यूमेरिकल में समस्या ना हो। बाकी अगर मैं सीधे तौर पे कहूँ तो यहाँ पर आपने विभव वी दिया तो ये तीन भागों में बढ़ जाएगा, we one में, we to में, we three में। लेकिन टोटल कितना होगा, टोटल वही होगा, तो V बराबर V one plus V two plus V three. लेकिन ये जो लिखा है इसका मतलब मैं अभी समझा रहा हूँ, आगे समझिए। फिर इसमें देखिए, फिर V को हम लिख सकते हैं इस फार्मूले से, इस फार्मूले से V को लिख सकते हैं Q by C। हमने लिखा V बराबर Q by C और C suffix में S लिख दिया, S मतलब सीरीज। ये जो होगा ये पूरे का होगा, कॉम्बिनेशन होगा। फिर V1 को लिख दिया Q by C one, क्योंकि चार्ज तो सेम है, यहाँ Q by C to, यहाँ Q by C, और Q से आप कैंसिल सब कर सकते हैं। तो ये मेरे पास एक फार्मूला बन गया वन अपान सी एस बराबर one upon C one plus one upon C two plus one upon C three.
इसका मतलब ध्यान क्या रखना है, जो आपने प्रतिरोध में पढ़ा था उसका जस्ट उल्टा यहाँ पर रहेगा। मतलब श्रेणी संयोजन में नेट धारिता की जो वैल्यू होती है वो कम होती जाती है, कम होती है। तो कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा कॉम्बिनेशन करें संधारित्र का कि धारिताएँ नेट जो है परिणामी धारिता, जिसको आप यहाँ सी एस नाम दिया हमने, परिणामी धारिता कम हो, तो श्रेणी करेंगे समांतर, तो यहाँ ध्यान रखिएगा श्रेणी संयोजन करेंगे। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, सबसे पहला सभी पर आवेश समान होंगे, कितने होंगे, सी वन बी वन बराबर सी टू बी टू बराबर सी थ्री बी थ्री, ऐसे चलता जाएगा, और जो विभव होगा वो बढ़ जाता है। इसका मतलब समझिए, ये जो लिखा है व्युत्क्रम अनुपात में, जब हम ब-, अ, सवाल करेंगे तो वहाँ मैं आपको बताऊंगा। जैसे मान लीजिए इस पर तीन माइक्रोफैरेड है धारिता, इस पर भी तीन माइक्रोफैरेड है और इस पर भी तीन माइक्रोफैरेड है। मतलब समझिएगा, मुझे बताना V बराबर होता है, V बराबर Q by C, Q by C. अगर सब पर Q समान है तो V किस पे निर्भर करेगा, C पर। अब देखना है क्या लिखा है व्युत्क्रम अनुपात में, तो V C के व्युत्क्रम अनुपाती है। इसका मतलब समझिए, अगर तीनों पर धारिताएं समान हैं तो विभव समान रूप से बटेगा। यहाँ लिखा है व्युत्क्रम अनुपात में बटेगा क्योंकि व्युत उल्टा है, लेकिन आप सोचिए अगर ये C समान हो गया, Q भी समान रहता है, तो V सबका क्या होगा, समान होगा। तो कभी-कभी सवाल ऐसा आएगा, जैसे मान लीजिए V को हमने लिया सौ, जैसे मान लीजिए V को हमने ले लिया नब्बे वोल्ट, नब्बे वोल्ट, और मैंने कहा सब पर धारिता, सब पर धारिता तीन तीन माइक्रोफैरेड है, तो मुझे बताओ तीनों पर अलग अलग वोल्टेज कितना होगा, तो आप डायरेक्टली कितना बताएंगे यहाँ पर, तीस तीस तीस, बाकी आप हल भी कर सकते हैं। तो ये जो दूसरा फैक्ट है इसको आप डायरेक्ट ध्यान रखिएगा। तो जो संधारित की जो धारिता होती है, यानी जो उसका विभव या आप धारिता कह सकते हैं, तो उसके विभव के या विभव जो होता है उसके संधारित्र के व्युत्क्रम के अनुपात में विभाजित होता है। जैसे, जैसे मान लीजिए ये होता फोर, ये होता फाइव और ये होता सिक्स, तो फिर अलग कहानी बनती। व्युत्क्रम अनुपात में कुल मिलाकर इसको मैं विभाजित कर सकता हूँ। तो श्रेणी संयोजन में क्या बातें ध्यान रखनी है आपको, पहला, सभी पर जो आवेश होते हैं वो समान होंगे, इसका मतलब वो श्रेणी संयोजन है संधारित्र का। तो हम जब भी न्यूमेरिकल बनाएंगे हम आवेश को भेजेंगे इस वाले से, यहाँ से सिरे से क्यू भेजेंगे और वापस भी हमको क्यू ही मिलना चाहिए, क्योंकि आवेश संरक्षण कहता ना तो आवेश खर्च ना तो नष्ट। तो यदि क्यू भेजा क्यू ही मिल गया, मैं सवाल करवाऊंगा तो इसका मतलब तुरंत समझ जाना कि हमने जो आवेश भेजा वो बिल्कुल सही है। दूसरा, इनका जो विभवांतर होता है वो बढ़ जाता है, या आप ऐसा कह सकते हैं जो विभवांतर होता है वो धारिता के व्युत्क्रम के अनुपात में बढ़ जाएगा। यदि सभी की धारिताएं समान होंगी तो विभव भी तीनों का समान हो जाएगा। तो ये है इसका श्रेणी संयोजन। वैसे दो लोगों के लिए यहाँ पर आपको ध्यान रखना, अगर दो, केवल दो धारिताएं होती तो डायरेक्ट आप ध्यान रखिएगा, वैसे आपको पता होगा सी एस, एस मतलब सीरीज है, तो आप डायरेक्ट ध्यान रखिएगा सी वन सी टू, बटे C one plus C two. मैं न्यूमेरिकल जब बताऊंगा तो वहाँ बताऊंगा, तो ये थोड़ा हल करने में आपको आसानी रहेगी, लेकिन दो लोगों के लिए रहेगा। आगे समझिए, इसके बाद अब आएगा <clears throat> समांतर संयोजन। समझते हैं समांतर संयोजन को। समांतर क्रम अगर हम बात करें तो समांतर क्रम में आपको क्या ध्यान रखना है, यहाँ देखिए हमने यहाँ इसका चित्र बना रखा है। इस वाले केस में आप देख रहे होंगे बिल्कुल तीनों का टर्मिनल ए और बी है, इसका मतलब तीनों पर जो विभव है वो समान है। तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट, सभी पर जो विभव होंगे, आप कह सकते हैं विभवांतर, टर्मिनल विभवांतर, वो समान रहेगा। कितना रहेगा? जितना उस बैटरी का है। अगर मैं पहले का we one मानता हूँ, दूसरे का we to मानता हूँ, तीसरे का we three मानता हूँ, तो V बराबर we one बराबर we to बराबर we three. तो पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट, यदि सभी का विभवांतर समान होगा, कितने के बराबर, जितना बैटरी आपने लगा रखी है, तो निश्चित है वो समांतर क्रम संयोजन है संधारित्र का। लेकिन एक अनुभव के हिसाब से अगर देखा जाए, अगर हम ये सब ना देखें तो देखिए आप मुझे बताइएगा, हम केवल एक ही वर्क करेंगे, हम आवेश भेजेंगे, चाहे सवाल हो चाहे थ्योरी हो, आवेश भेजेंगे। मुझे बताना जैसे ही ए वाले इस वाले सिरे पर पहुंचेगा तो अब आवेश जो है सोचेगा किधर जाएं, क्योंकि इसके पास तीन रास्ते हैं, तो तीनों रास्तों पर जाएगा। एक पर हमने कहा ये क्यू वन, एक में हमने कहा क्यू टू, क्यू टू और एक में क्यू थ्री। तो इस बार क्या हुआ, इस बार आवेश बट गया, जबकि श्रेणी क्रम में क्या था, विभव बट रहा था। ध्यान ये रखना है, अगर आपको इस ए सिरे से बी सिरे तक जाना है तो ऐसा नहीं है कि आपको सभी तीनों ही संधारित्र से होकर जाना होगा, कोई एक रास्ता आप बना सकते हैं तो परिपथ पूरा हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर मेरे पास विकल्प है। पहले वाले में श्रेणी क्रम में मेरे पास कोई विकल्प नहीं था, एक ही रास्ता था, तो श्रेणी क्रम। यहाँ पर मेरे पास विकल्प है, आप इस वाले रास्ते से जा सकते हैं या फिर आप इस वाले रास्ते से जा सकते हैं। इसका मतलब यहाँ आपके पास विकल्प है, तो जहाँ विकल्प होगा वहाँ समांतर क्रम संयोजन। ये आप ऐसा ध्यान रखिए, विभव समान होगा जबकि आवेश अलग-अलग होंगे। तो हम जब भी न्यूमेरिकल लगाएंगे तो आवेश को भेजेंगे, यदि आवेश समान चल रहे हैं तो उनको श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे, यदि आवेश अलग-अलग हैं तो उनको समांतर क्रम में जोड़ देंगे। तो इसमें भी वही दो इंपॉर्टेंट फैक्ट। अब यहाँ आवेश बढ़ जाएगा, अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये जो लिखा है इसका मतलब मैं बता रहा हूँ, पहले इसको देख लीजिए। Q बराबर हमने लिखा Q one plus Q two plus Q three, चार लोग होते तो Q one plus Q two plus Q three plus Q four. फिर Q का फार्मूला होता है C इंटू we, तो यहाँ रहेगा C इंटू we, suffix में P लिख दिया, P मतलब पैरेलल क्योंकि नेट है ही। फिर सी वन we क्योंकि V समान चल रहा है, C two V, C three V, V से V cancel. तो यहाँ आप देख सकते हैं डायरेक्टली सब जुड़ जा रहे हैं। इसका मतलब ये है, अगर मुझसे कोई पूछे कि संधारित्र का ऐसा संयोजन बता दो ताकि इनको नेट किया जाए तो बढ़े मान, तो जब भी वैल्यू को अधिकतम कहेगा, कभी-कभी ना तो समांतर करेगा ना तो श्रेणी कहेगा, वो अधिकतम न्यूनतम की बात करेगा। तो जब बात अधिकतम की करेगा, संधारित की, संयोजन की, कि अधिकतम मान प्राप्त हो, तो हमेशा आप समांतर क्रम में जोड़ेगा, क्योंकि देखिए डायरेक्टली जोड़ रहा है। जब न्यूनतम की बात करेगा तो श्रेणी क्रम में रखिए, कभी-कभी यही पूछ लेता है। पहले वाले में आपने कहा था जो उसका विभवांतर होता है वो व्युत्क्रम धारिता के व्युत्क्रम के अनुपात के रूप में विभाजित होता है। यहाँ देखिए हमने क्या लिखा, ये थोड़ा कठिन लगता है बच्चों को, लेकिन मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि न्यूमेरिकल में यही बार बार काम में आएगा। देखिए इसमें क्या लिखा, मुझे बताना, मैं इसको अगर यहाँ समझाना चाहूँ, मुझे बताना अगर मैं कहूँ इस पर धारिता तीन है, इस पर भी धारिता तीन है, इस पर भी धारिता तीन है, तो तीनों का विभव तो समान है, लेकिन आपसे इसमें क्वेश्चन विभव का नहीं पूछेगा, इसमें आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि आवेश तीनों पर कैसे होंगे। यदि तीनों की धारिताएँ समान हैं तो आवेश समान रूप से बंटने वाला, मतलब अगर मान लेते हैं नब्बे माइक्रोकुलाम आवेश होता आपके पास, तो पहले वाले पर तीस माइक्रोकुलाम आवेश, दूसरे वाले पर भी तीस माइक्रोकुलाम और अगले वाले पर भी तीस माइक्रोकुलाम। एनसीईआरटी में दो न्यूमेरिकल दी हुई है, दोनों इसी पर बेस्ड हैं। बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में आपको एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल आपको सिखाएंगे। तो अगर मैं दोनों को कॉम्बिनेशन कराऊं, डिफरेंस अगर आपसे कोई एग्जामिनर आपसे पूछ ले कि श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन संधारित में आप अंतर बता दीजिए, तो पहला अंतर, या ऐसा कहें दोनों को अलग अलग लिखना चाहें तो श्रेणी क्रम संयोजन में पहला फैक्ट, उसमें आवेश समान रहता है जबकि समांतर क्रम में विभव समान रहता है। श्रेणी क्रम में विभव बढ़ता है जबकि समांतर क्रम में आवेश बढ़ता है। श्रेणी क्रम संयोजन में संधारित की जो धारिता होती है वो हमको न्यूनतम प्राप्त होगी, परिणामी यदि जोड़ेंगे। समांतर क्रम संयोजन में धारिता नेट जो है वो बढ़कर आपको मिलेगी क्योंकि ये प्लस में रहता है। इतनी बातें इसमें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात हम सिखाने वाले हैं, उसमें हम आपको सिखाऊंगा कि एक संधारित्र को यदि हम बैटरी से जोड़ते हैं, उसके बाद बैटरी से उसको हटा देते हैं, तो उस पर उसके जो जो कारक हैं, जैसे वैद्युत क्षेत्र हो गया, ऊर्जा हो गई, धारिता हो गई, विभव हो गया, आवेश हो गया, तो ये पांच क्वांटिटियाँ इन पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, ये कंपटीशन और आपका एनसीईआरटी दोनों ही बहुत पूछता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में आपको हम सिखाएंगे। और कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि पढ़ाई को कैसे स्टार्ट करें, तो मैं आपको बता दूं कि अभी जब तक लॉकडाउन चल रहा है तो कोचिंग ओपन होनी बहुत मुश्किल है, तो क्लासेज ऑनलाइन ही चल सकती हैं। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आप एनसीईआरटी को फोकस करिएगा। एनसीईआरटी अगर आपकी बढ़िया से कंप्लीट हो गई है तो आपके पास जो भी रेफरेंस बुक है उसके न्यूमेरिकल पर आप फोकस करिए। और OM SHIV CLASSES में जो भी आप चीज़ें पढ़ रहे हैं, अगर उतना आपने कंठस्थ करके आपने पढ़ लिया है, उससे ज़्यादा आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें ज़्यादा ना सोचिए कि कहाँ से शुरुआत करें। वीडियो में मैंने आपको विभव पढ़ा रखा है, विभवांतर के बारे में सारी जानकारियाँ दे रखी हैं, वहाँ से आप देखिए उसके सारे जितनी वीडियो उसको पढ़िए, उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आप रेफरेंस बुक से एनसीईआरटी से, बस पहले एनसीईआरटी मस्ट है, उसके बाद रेफरेंस बुक आप सवाल कर सकते हैं। मैंने संधारित्र को लगभग आधा से ज़्यादा ख़त्म कर दिया। अब मुझे इसमें केवल सिखाना है कि संधारित्र को प्रभावित करने वाले कारक बैटरी जुड़ी हो ना जुड़ी हो, उसके बाद न्यूमेरिकल, और उसके बाद लास्ट इसमें बचा है वान डी ग्राफ जनित्र। उसके बाद ये टॉपिक आपका समाप्त हो जाएगा। फिर हम नए सिरे से किरचॉफ के पर आएंगे। फिलहाल अभी नेक्स्ट लेक्चर में संधारित्र के जो प्रभावित होने वाले कारक हैं उसको हम सीखेंगे। Okay, thank you.